कैसे हो बाल दोस्तों? मैं आपकी हिंदी टीचर। आज हम सीखेंगे पुनरावर्तन एक। Listen to the explanation and read the chapter with me. I will be guiding you. पुनरावर्तन एक। प्रश्न एक। नीचे दी गई संख्या को पढ़िए और शब्दों में लिखिए। ये अंकों में दी गई है, हमको शब्दों में लिखनी है। पाँच, छह, नौ, ग्यारह, बारह, तेरह, पंद्रह, सत्रह, अठारह, उन्नीस। प्रश्न दो, वर्णों को पढ़िए और लिखिए। क, फ, प, य, ख, च, ज, ज़, ट, ढ, ब, ल, म, भ, ग, द, ध, क्ष। चित्र देखकर शब्द लिखिए। यह किसका चित्र है? तोता, खरगोश, कबूतर, कौवा, फूल गोभी, कछुआ, गिलहरी, आम, पपीता। उपयुक्त चित्रों के देखकर पांच वाक्य बनाइए। यहाँ आपको वाक्य बनाने हैं। नीचे दिए गए वर्णों का उपयोग करके शब्द बनाइए। क कमल, कमल क से शुरू होता है, ऐसे आपको अपने आप शब्द बनाने हैं। म मकान, म से शुरू होते हुए शब्द बनाने हैं। प पतंग, प से शुरू होते शब्द बनाने हैं। र रस्सी, र से शुरू होते शब्द बनाने हैं। नीचे दिए गए शब्दों को उदाहरणों के अनुसार लिखिए। उदाहरण राजा रानी, यह क्या है? लिंग बदले है। तो शिक्षक शिक्षिका, बंदर बंदरिया, मोर मोरनी, माता पिता। भी दूसरा उदाहरण है लड़का लड़के, यह वचन बदलो, एक वचन बहुवचन। घोड़ा घोड़ा, बच्चा बच्चे, तितली तितलियाँ, मछली मछलियाँ। I hope you have understand the chapter. Write the exercise given in PDF and mail it on given ID. Email ID is given here.